मेरट के थाना कंकर खेडा शेत्र के जवेरी गाउं में पात साल की मासूम बच्ची के साथ दुशकर्म करने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है पुलिस ने गिरफता के दौरान SP सिटी मान सिंग ने इस मामले का खुलासा करती वे बताया कि पात साल की मासूम बच्ची के साथ हैवानियत करने वाला रिष्टे में चाचा लगता है आपको बता दे की एक दिन पूर्व यानि एक उक्टोबर की दौपहर के वक्त पात साल की मासूम बच्ची अपने घर के आंगन में खेल रही थी तभी उसका मूँ बोला चाचा वहाँ पहुँचा और मासूम बच्ची से दुशकर्म किया और बच्ची से मार्पीट करके किसी को भी कुछ ना बताने की धम्ची दे कर फरार हो गया वही मासूम बच्ची ने अपनी आप बीती मा को सिनाई मासूम बच्ची के माबाप ने 100 नंबर पर सुचना दे कर इस घर्टना की जनकारी दी पुलीस के पहुचने से पहले ही आरोपी फरार हो गया आरोपी शहर छोड़ कर भागने का प्रयास कर रहा था कि तभी पुलीस ने उसको जिरफ्तार कर लिया आरोपी चाचा पर मासूम बच्ची पर अश्नीन, हरकद, पलातकार और मारपीट का मामला दर्च कर जेल भेज दिया है कंकर था ठानाचित में कल एक दिन में घटना हुई बड़ी दुखत घटना हुई जिसमें 6-7 साल की बच्ची के साथ में दिसकर्म हुआ बाद मैं पता चला कि दिसकर्म करने वाला जो आगमी था, वो 30-30 साल का है और पलिस्टिन उसका चाचे लगता है, वो सिक करवार से है आज पलिस्टिन उसको ग्रफतार कर लिया है, उसका मैडिकल वगरा कराया गया है, उसकी कुस्ती भी है, जो भी धारा बनती हैं, उन धारा में हम लोगों उने उन्टोनिक पॉक्स वाइट उसमें मुकदमा दाच करके, इसके खलाब जो भी कड़ी वैदानी कारवाई हो सक जो पॉप्सक्राइब करें और रेगलर नीज अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करना मत बूदिए